Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. आज हम लोग लेके आए हैं डेली डोज में हिस्ट्री। अब जो है इन सब क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करिए और फिर हम लोग एंड में इसका आंसर्स भी देखेंगे और एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है regarding Wood's dispatch, which of the following statements are true. First है आपका grants and aid system was introduced. Second है establishment of university was recommended. Third है English as a medium of instruction at all levels of education was recommended. ठीक है, तो आपने देख लिया स्टेटमेंट्स। आपका ऑप्शन है, ऑप्शन ए है one and two, option B है two and three, option C है one and three and option D है वन टू एंड थ्री। तो बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर होगा वन एंड टू। देखिए, अभी हमने पिछले भी डेली डोज के लेक्चर्स में देखा था और एक ये भी डिस्कस किया गया था कि जैसे यूपीएससी का क्वेश्चंस में क्या होता है, अगर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं भी हो पर अगर आप कुछ कीवर्ड्स का ध्यान रखते हैं या चेक पॉइंट्स का ध्यान रखते हैं तो आप क्वेश्चंस ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपका तीसरा स्टेटमेंट में दिया हुआ था English as a medium of instruction at all levels. ठीक है, तो हमने पहले भी बताया था आपको कि कभी भी एक्सट्रीम सेंटेंस आता है तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा रुक के सोचना है कि ऐसा कुछ हुआ था या फिर सोचिए कि ये स्टेटमेंट जो है सही लग रहा है या नहीं लग रहा है। तो इसी तरह से आपको क्वेश्चंस का स्टेटमेंट्स को ध्यान में रखना है और उसी हिसाब से आपको आंसर करना है। अगर आपको वुड्स डिस्पैच के बारे में डिटेल में पता है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो सबसे बेस्ट तरीका है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन है तब तो आप इसको ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन अगर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो भी आप जो है ऐसे सेंटेंसेस को, अगर ऐसे चेक पॉइंट्स का ध्यान रखेंगे तो आप चांसेस है कि सही ही ऑप्शन मार्क करेंगे। ठीक है, तो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए, Wood's dispatch recommended that primary and secondary education should be in vernacular language. देखिए, प्राइमरी वुड्स डिस्पैच जो था, जिसको कहला, इसको कहा भी जाता है Magna Carta of English education. ठीक है, इन इंडिया। मैग्ना कार्टा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये काफ़ी डिटेल्ड जो था, ये एक तरह से कह सकते हैं रिकमेंडेशंस था, जिसमें फर्स्ट टाइम, क्योंकि इससे पहले क्या हुआ था आपको याद होगा कि 1813 चार्टर एक्ट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पहली, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मीन्स उस समय जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, जो कंपनी थी उस समय, तो उसने डिसाइड किया था 1813 चार्टर एक्ट में कि they will start promoting scientific education in India. ठीक है, तो 1813 में उन्होंने फर्स्ट टाइम जो है वन लाख रुपीज़ अलॉट किया था कि वो एजुकेशन पे खर्चा करेंगे। ठीक है, और उसके बाद उनका उस समय से कह सकते हैं आप उन लोग कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं दिए। उन लोग बेसिकली जो डाउनवर्ड डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी होता है कि कुछ टॉप के इंडियंस को जो है, जो कुछ अच्छे फैमिली से बिलोंग करेंगे उन लोग को हम लोग इंग्लिश सिखाएंगे और फिर उन लोग जो है वो अपने से जो है सोसाइटी को पढ़ाएंगे लिखाएंगे। ठीक है, मतलब वहाँ पर जो है वुड्स डिस्पैच के पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लिया था इंडिया में एजुकेशन प्रमोट करने का। ठीक है, तो वुड्स डिस्पैच जो आया था ये फर्स्ट टाइम जो था ये हाईलाइट किया था कि एक्चुअली में गवर्नमेंट को क्या-क्या करना है कि इंडिया में एजुकेशन इंप्रूव हो, ठीक है। इसी कारण इसको Magna Carta of English education कहते हैं। अब इसका थोड़ा डिटेल है, इसका डिटेल्स को आप लोग देख सकते हैं। जैसे प्राइमरी एजुकेशन में वर्नाक्यूलर लैंग्वेज को प्रमोट करना था, हायर एजुकेशन में आपका जैसे याद है आपको जस्ट वर्नाक्यूलर मतलब वुड्स डिस्पैच के बाद आपका बॉम्बे यूनिवर्सिटी, मद्रास यूनिवर्सिटी और कैलकाटा यूनिवर्सिटी खोला था, जो कि तीन मेजर यूनिवर्सिटी था इंडिया का पहला। फिर लेटर ऑन बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ आया। तो इस तरह से आप थोड़ा क्या है कि थोड़ा सा डिटेल्स पढ़िए, अगर मतलब अगर क्योंकि क्वेश्चन आपको वुड्स डिस्पैच से हो सकता है कभी-कभी डिटेल में पूछते कि खास करके यही लैंग्वेज के पे बेस्ड आता है कि वर्नाक्यूलर में था या इंग्लिश में था या फिर उसका क्या था उसमें, जैसे वुमेन एजुकेशन को भी प्रमोट करने का था, उसके बाद उसमें टीचर ट्रेनिंग का भी एक कंपोनेंट था, ठीक है। ग्रांट्स एंड एड का भी बात हुआ था कि कैसे यूनिवर्सिटीज़ को प्रमोट करना है या प्राइवेट इंटरप्राइज को भी कैसे प्रमोट करना है, ठीक है। तो इस तरह का चीज़ जो है आप देखते रहिए। अगर आप नहीं देख पा रहे हैं तो ये वाला जो हमारा स्लाइड है इसी में अगर आप इसको इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो ये मोर देन एनफ इन्फॉर्मेशन है इसमें। और इस तरह से ही आप जो है कोशिश करिए कि मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन एटलीस्ट पढ़ें, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन जो है वो इन डेप्थ ही आता है, ठीक है। वो थोड़ा सा डेप्थ में ही जाके क्वेश्चन पूछते हैं और वहीं पर लोग से गलती करा लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला है, the factories act 1881 was passed with a view to fix the wages of industrial workers and to allow the workers to form trade unions. ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट है N M Lokhande was a pioneer in organizing the labour movement in British India. Which of the above statements is or are correct? ठीक है, ऑप्शन ए वन है वन ओनली, बी है टू ओनली, सी है बोथ वन एंड टू और डी है नाइदर वन और टू। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं इसका आंसर क्या होगा सही। इसका आंसर है टू ओनली। ठीक है, मीन्स पहला स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है। देखिए अब इंफॉर्मेशन जा इंफॉर्मेशन में जाने से पहले हम लोग लॉजिक लगा लेते हैं, ठीक है। अगर इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं है तो हम लोग लॉजिक लगाते हैं, ठीक है। अब आप देखिए फैक्ट्रीज एक्ट 1881, 1881 का समय आप याद करिए जब आप मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़े होंगे तो 1881 का समय काफ़ी जो था, मतलब क्योंकि 1850s में जो है इंडिया में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आया था, इंडस्ट्रीज़ ग्रो करना स्टार्ट की थी, ठीक है। उस समय एकदम नेसेंट स्टेज में ही इंडस्ट्रीज था, जो भी मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट का भी, जो ब्रिटिश मतलब यूरोपियंस इंडस्ट्री भी थी और जो इंडियन इंडस्ट्रियल्स इंडस्ट्रियलिस्ट लोग थे वो लोग भी उस समय अपना काम जमा रहे थे कंट्री में, ठीक है। तो आप जो है 1881 का अगर कोई एक एक्ट आया होगा अगर फैक्ट्री से लेके, तो आप उसमें इसका ये देखिए कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि the factory act was pass to view to fix the wages of industrial workers and to allow workers to form trade unions, ठीक है। अब आप यहाँ पर से ये स्टेटमेंट आपको इस यूपीएससी ने जान के इसलिए दिया है क्योंकि आप देखिए जब आपका इंडस्ट्री स्टार्टिंग स्टेट में किसी भी होता है किसी कंट्री में, तो वहाँ पर कभी भी जो होता है वेज तो फिक्स नहीं किया जाएगा वर्कर्स का, क्योंकि पहला एम तो है कि इंडस्ट्री का ग्रोथ हो। अगर फॉर एग्जांपल आप वेज फिक्स कर दीजिए वर्कर्स का तो इंडस्ट्री प्रॉफिटेबिलिटी कमाएगी नहीं, तो वो ग्रोथ करेगी नहीं। तो ये सब जो ये सब रिफॉर्म्स था ना, ये लेटर ऑन होता है किसी भी कंट्री में, जहाँ भी मतलब इंडस्ट्रीज डेवलप कर गए हैं वहाँ पर फिर आपका लेबर लॉज आता है। लेकिन यहाँ अभी तो आपका इंडस्ट्री डेवलप ही नहीं किया, तो ये सब जो रिफॉर्म्स है वो उस समय पॉसिबल ही नहीं थे। तो आप इस तरह से भी अंदाज़ लगा सकते हैं कि जब आपका 1881 का जो फैक्ट्रीज एक्ट है वो इतना एडवांस प्रोविजंस कभी भी कैरी नहीं करेगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है अगर आप इसको अगर लॉजिकली भी एलिमिनेट करेंगे तो हम लोग कर देंगे। और एन एम लोखंडे के बारे में सबको पता है कि ही वॉज अ वेरी मतलब अर्लीस्ट जो लेबर मूवमेंट के हमारे लीडर थे महाराष्ट्र के, उन्होंने मिल एसोसिएशन भी फॉर्म किया था, तो वो आप उसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं, ठीक है। पर अगर आप लॉजिकली भी सॉल्व करेंगे तो इस तरह का क्वेश्चन आप खास करके यूपीएससी के एग्जाम में या यूपीएससी का जो CDS या दूसरा CAPF का एग्ज़ाम होता है उसमें ऐसा आपको एक लॉजिक लगा के भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि एक्चुअली में क्या-क्या था उसका ये आ, मतलब प्रोविजंस क्या था 1881 का। द क्या था limitations on the factory working hours. सबसे पहला था children between age of seven and twelve were to work for nine hours a day. अब यहाँ पर देखिए क्या था कि चिल्ड्रन सेवन टू ट्वेल्व उनको भी नौ घंटा काम करना था, ठीक है, भले उनसे उससे बाहर नहीं करता ना, लेकिन नौ घंटा भी चिल्ड्रन को काम करना इज़ अ वेरी मतलब कह सकते हैं बैकवर्ड उस समय हमारा सोसाइटी था कि चिल्ड्रन मतलब लेबर में के रूप में काम करते थे, क्योंकि उस समय इंडस्ट्री जो था एकदम स्टार्टिंग फेज में था, कह सकते थे कि ऑलमोस्ट स्लेवरी टाइप का हमारा उस समय था, कम वेज में काम करते थे, एकदम अनफेवरेबल कंडीशंस में काम करते थे, डिफ़िकल्ट कंडीशंस में काम करते थे। उनका मतलब मशीन में, उन लोग मशीन में जब काम करते थे तो उससे हेल्थ हैजार्ड भी हो जाता था, काफ़ी लोग मशीन से इंजर्ड हो जाते थे या डेथ हो जाता था, तो वैसा सिचुएशन था उस समय। तो उस समय कभी भी आप ऐसा आपका रिफॉर्म नहीं आ जाएगा कि वेज का वेज का <laughs> रेगुलेशन हो या इस तरह का हो, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा देखिए, जैसे मिड डे जो कि ये बाकी है, फेंस फेंसिंग किया गया था मशीनरी का, ये भी देख सकते हैं। और बाकी भी जो आप थोड़ा प्रोविजन है इसको देखते रहिए। उसके बाद हमारा फैक्ट्रीज एक्ट 1891 भी आया था, उसको भी आप थोड़ा डिटेल में पढ़िए। ये बस ध्यान रखिए कि 1881 से कौन सा प्रोविजन चेंज होकर 1891 में आया था, ठीक है। तो इस तरह से आप पढ़ेंगे, इस तरह से पढ़ेंगे तो आपको सीरीज़ में अगर आप पढ़िएगा तो चीज़ आपको याद रहेगा। हम लोग पढ़ते हैं आगे, देखते हैं आगे। यह है आपका मिडीवल का क्वेश्चन, यहाँ पर है consider the following statements about Qutub Minar, ठीक है। फर्स्ट है its radius decreases after each storey, second है it's a five storied structure, थर्ड है it was completed by Iltutmish, और फोर्थ है it was characteristic of both Hindu and Islamic architecture. ठीक है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन आपका सही है, मतलब कौन कौन सा स्टेटमेंट्स आपका सही है। One and two only, one and three only, C है वन थ्री एंड फोर ओनली और डी है one two three and four. ठीक है, तो बताइए इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, सारे स्टेटमेंट्स जो है वो सही है। अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए क्या है, regarding Qutub Minar its radius decreases after each storey. ये तो आप अगर किसी ने भी कुतुब मीनार देखा है एक बार भी, चाहे वो फोटो में देखा है या ओरिजिनली जाके आप देखें, तो आपको पता है कि वो कैसा स्ट्रक्चर है। वो ऊपर जाके जो है वो नैरो हो जाता है, तो ऑब्वियसली उसका रेडियस घट रहा है। जैसे यहाँ पे देखिए it, it has a diameter of base का इतना है और टॉप का इतना है, और हाइट जो है वो 72.5 मीटर है। Consist of a rectangular courtyard. आप देखे होंगे कि जैसे कुतुब मीनार के चारों ओर एक रेक्टेंगुलर कोर्टयार्ड है जिसमें कार्व्ड कॉलम्स हैं, architectural members of 27 Hindu and Jain, ये है Qutubuddin Aibak as recorded in his inscription on the main eastern entrance. उसके बाद है यहाँ पर द फर्स्ट मुस्लिम रूलर था दिल्ली का Qutubuddin Aibak, commenced the construction of Qutub Minar in 1200 AD, लेकिन वो फिनिश नहीं कर पाया था। इल्तुतमिश जो है वो थ्री, थ्री मोर स्टोरीज जो है उसको बनाया था, और फिर बाद में एकदम बिल्कुल बाद में जो है फिरोज शाह तुगलक ने एक लास्ट स्टोरी कंस्ट्रक्ट कराया था। ठीक है, लेकिन इसका जो मेन जो मेजर काम था वो इल्तुतमिश ने ही कंप्लीट करवाया था। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये है आपका मिडीवल का क्वेश्चन है, ये भी विजयनगर एम्पायर से है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हम लोग देखते हैं। Consider the following statements. First है Krishnadeva Raya was known as Andhra Bhoja. ठीक है, सेकंड है ही ऑथर्ड अमुक Amuktamalyada book on polity in Telugu and also a Sanskrit drama called Jam Jambavati Kalyanam. ठीक है, थर्ड है his court was adorned by eight celebrated poets called Ashtadiggajas. ठीक है, तो बताइए इसमें कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। आपका है पहला option one and two only, B है, बी है थ्री ओनली, सी है टू एंड थ्री ओनली और डी है वन टू एंड थ्री। तो आपका सही ऑप्शन है one two and three, mean सारे स्टेटमेंट जो है वो सही हैं। देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। देखिए Krishnadeva Raya was also known as Andhra Bhoja, ठीक है, ही authored a book name Amuktamalyada and Jambavati Kalyanam. देखिए अगर आप एंशिएंट पढ़ रहे हैं, अगर आप एंशिएंट आप पढ़ें तो खास करके हमारा जो सदर्न इंडिया का जो बुक्स का नेम है या फिर सॉन्ग्स का नेम है या फिर म्यूज़िक का नेम है या फिर प्लेसेस का नेम है, वो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो सकता है। पर सबसे बेस्ट तरीका जो है जो एंशिएंट पढ़ने का या आर्ट एंड आर्किटेक्चर जो इस तरह का जो क्वेश्चन है वो आप थ्रू क्वेश्चंस कवर करिए। ठीक है, हमारा जो हिस्ट्री का सीरीज़ चल रहा है इसमें एंशिएंट का बहुत सारा क्वेश्चंस आएगा, तो अगर आप इन सब क्वेश्चंस को भी एक बार देख के जाते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे आपको ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है, ये इन्फॉर्मेशन आप एक बार पढ़ लीजिए और आपको अगर क्वेश्चन फिर से अगर रिवाइज़ करते हैं तो फिर से इसी क्वेश्चन का रिवीजन करिए और फिर से इस फैक्ट को पढ़िए।
ठीक है, तो यहाँ से भी आपको मोर देन एनफ फैक्ट मिल जाएगा कि आप इसका क्वेश्चन का सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो एंशिएंट का या आर्ट एंड कल्चर का जो क्वेश्चन आता है उसमें ज़रूर आपको एक, एक ऑप्शन दिया हुआ रहेगा जिसको आपको पहचानना है, जिससे आप क्वेश्चन में एलिमिनेट कर सकते हैं, बस उतना ही रहता है। सब इन्फॉर्मेशन जो है एंशिएंट में किसी को भी नहीं पता होता है। जो भी अगर ऐसा बोलते हैं कि उनको सारा इन्फॉर्मेशन पता है एंशिएंट में, तो वो बिल्कुल गलत बोल रहे हैं, क्योंकि वो इम्पॉसिबल है उतना पढ़ना। और यूपीएससी भी क्वेश्चन इस तरह से सेट करता है कि आपको कभी भी सारा स्टेटमेंट्स पता नहीं रहेगा। इसी कारण जो सबसे इंपॉर्टेंट रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता है, तो आप उसे ऑप्शन एलिमिनेट कर लेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर जो है और इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है उस सब के बारे में, उनका डायनेस्टी के बारे में, तो आप इसको पढ़ सकते हैं और इसको देख सकते हैं। ठीक है, हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सॉरी, ये जो है आपका क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर आ गया है। वैसे ये क्वेश्चन का आंसर आ जो है अगर क्या होगा, देखिए हम लोग देखते हैं। Consider the following statements about Vijayanagar empire. The city of Vijayanagar was located on the bank of river Tungabhadra. Second है the Raichur Doab, the permanent bone of contention between the kingdoms of Vijayanagar and Bahmani was the region between the rivers Krishna and Tungabhadra. Which of the statements are correct? तो आप मार्क कर सकते हैं। वैसे इसका सही ऑप्शन है बोथ। ठीक है, हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या है। देखिए, Vijayanagar city was located on the bank of river Tungabhadra. Tungabhadra आप जानते हैं कि ऐसा जैसे महाबलेश्वर से ऐसे कृष्णा निकलता है तो तुंगभद्रा जो है उसको नीचे से ज्वाइन करता है। तो दोआब जो रीजन होता है ना वो एक्चुअली दो रिवर के बीच का रीजन होता है और ये बहुत ही फर्टाइल रीजन होता है। तो फर्टाइल जब होता है तो ऑब्वियसली वहीं पर किंगडम का सेटअप हुआ होगा, तो वही है ये रायचूर दोआब जो है। ठीक है, Krishna Tungabhadra. Ancient city of Vijayanagar was the urban core of the imperial city and surrounding principalities of the capital of Vijayanagar empire during fourteen century to sixteen century CE. ठीक है, यहाँ पर है कि यहाँ पर अब इस टाइम देखिए फॉरेन ट्रैवलर्स भी आए थे, अब्दुल रज़ाक थे, ये पर्शियन ट्रैवलर थे, तो ये भी आए थे, तो ये भी काफ़ी बताए थे यहाँ पर कि कैसा लैंड फर्टाइल है और कैसा हमारा, जैसे इन्होंने बताया था देखिए six fortification before the gates to the royal palace और the a larger area between first and the third fortification contained agriculture fields. तो इस तरह का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ था। विजयनगर एम्पायर जो था वो कल्चरली, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट एम्पायर था। तो आप कह सकते हैं कि जैसे बाकी भी था हमारा, चोलास भी था, पांड्यास भी था, पर जो विजयनगर जो था वो बहुत, उससे बहुत क्वेश्चन बनता है, क्योंकि आप हम्पी में भी जाते हैं जो उसका कैपिटल था, वहाँ पे भी बहुत सारा यूनेस्को हेरिटेज साइट्स है, तो उस पर भी बेस्ड बहुत सारा क्वेश्चन आता है। तो अगर आप कभी भी एंशिएंट पढ़ रहे हैं या आर्ट एंड कल्चर पढ़ रहे हैं तो आप विजयनगर एम्पायर को ज़रूर अच्छे से पढ़िए, डिटेल में पढ़िए, क्योंकि उसे एक दो क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। ठीक है, हम लोग देखते हैं नेक्स्ट ये क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या है, match list one with list two and select the correct answer for the codes given below. ठीक है, आपका है फर्स्ट है ऑप्शन, मतलब इस यहाँ पहला ए है अब्दुल रज़ाक, ठीक है, बी है डुआर्ते बारबोसा, सी है निकोलो कॉन्टी, डी है न्यूनीज। और इधर जो रूलर्स हैं ये अच्युदेव राया हैं, Devaraya one, Devaraya two and Krishnadev Raya. तो बताइएगा इसका सही मैचिंग ऑप्शन कौन सा है।
सही है आपका ऑप्शन बी। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। अब्दुल रज़ाक जो है वो देवराय टू के रेन में आए थे। Nuniz came during the period of Achyut Dev Raya. ठीक है, Abdul Razzaq was an ambassador at the court of Devaraya two says the prince has in his dominions 300 ports. अब वो उनके बारे में बता रहे हैं कि कितना सारा इनके पास पोर्ट्स है और each of which is equal to Calicut and his territory comprises a space of three months journey. मतलब वो ये बता रहे हैं कि कितना बड़ा एम्पायर था। ठीक है, और सारे ट्रैवलर्स जो थे एग्री किए कि जो हमारा पॉपुलेशन वहाँ पे था काफ़ी ज़्यादा था। और ये भी कहा था अब्दुल रज़ाक ने कि the country is for the most part well cultivated and well very fertile. Just कहा कि जैसे रायचूर दुआब में था वो, तो वो जो था बहुत ही फर्टाइल एरिया था, तो वो काफ़ी भरा पूरा किंगडम था। ठीक है, तो ऐसे आप जो है आ, हमने कहा कि विजयनगर एम्पायर के टाइम में जितना ट्रैवलर्स आए थे या जो भी म्यूज़िक से रिलेटेड या जो कल्चर से रिलेटेड या जो इवन जो हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट्स जो है उसको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो है यूपीएससी का फेवरेट है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये भी क्वेश्चन आपका यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Which among the following events happened earliest. ठीक है, आपको अर्लीएस्ट बताना है, मींस डेट वाइज। तो ऑप्शन ए है आपका स्वामी दयानंद स्टैब्लिश्ड आर्य समाज, बी है दीनबंधु मित्रा रोड नील नील दर्पण, सी है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय रोड आनंद मठ, और ऑप्शन डी है आपका Satyendra Nath Tagore became the first Indian to succeed in Indian civil services examination. ठीक है, तो ये देखिए अब यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है ये आपको थोड़ा सा जब तक डेप्थ में नॉलेज नहीं होगा, जब तक आपने क्रोनोलॉजिकली नहीं चीज़ों चीज़ को पढ़े, तो यहाँ पर आपसे गलती हो सकता है। ये क्वेश्चन जो है हम लोग कह सकते हैं कि मॉडरेट से टफ के बीच में या टफ बोल सकते हैं, ये टफ क्वेश्चन, ये एग्जाम में गलती हो सकता है इससे। ठीक है, तो इसका सही आंसर देखते हैं। इसका सही आंसर है दीन बंधु मित्रा रोड नील दर्पण। अब देखते हैं, देखिए डेट क्या है, ये देखिए 1859 में लिखा है इन्होंने नील दर्पण। अब देखिए ये क्वेश्चन कह तो सकते हैं कि आप बहुत टफ है, पर यहाँ पर भी एक लॉजिक है। लॉजिक का इसलिए बात है, देखिए नील दर्पण जो है ये जो हम जो दीन बंधु मित्रा साहब ने लिखा था ये नील दर्पण, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक प्ले है। ठीक है, और इस प्ले का जो है यूज़ हुआ था, मतलब इस प्ले का जो मैं जो इसको रिकॉग्निशन मिला, ये मिला आपका इंडिगो रिवोल्ट के समय। ठीक है, इंडिगो रिवोल्ट जो आपका एटीन एटीज़ में हुआ था, उस समय इसका प्ले को यूज़ करके जो है हमारा जो ये किया गया बंगाल रीजन में जो है इसके और बिहार वाले रीजन में इससे मतलब प्रेरणा ली गई थी इस प्ले से। तो अब देखिए अब क्या होता है कि जनरली लोग जब नील दर्पण का बात पढ़ते हैं इंडी, इंडिगो रिवोल्ट के समय, ठीक है, तो इंडिगो रिवोल्ट आपका एटीन एटीज़ में हुआ था, तो लोग ये सोच लेते हैं कि नील दर्पण भी उसी समय होगा। नील दर्पण लेकिन वहाँ पे नहीं था, नील दर्पण पहले का था 1859। तो ये क्वेश्चन का यही लॉजिक था, ये जस्ट बिकॉज क्योंकि हम लोग इस तरह से पढ़ते हैं चीज़ों को कि हम लोग को याद उसी तरह से होता है, तो यूपीएससी भी कभी-कभी आपके दिमाग से खेलने का कोशिश करता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि दीन बंधु मित्रा नील दर्पण जो है वो सबसे पहले लिखे थे, उसके बाद सत्येंद्र नाथ जो थे वो 1860 थ्री में सी एस सी क्वालिफाई किए थे। 1875 में आर्य समाज फाउंड हुआ था और 1882 में जो है आनंद मठ बंकिम चंद्र चटर्जी लिखे थे। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ को जैसे आप देखिए आर्य समाज जो है ये लोगों को हो सकता था याद हो, ठीक है, क्योंकि ये उसी टाइम में जो है आपका का रिवॉल्यूशन हो रहा था और रिफॉर्म मूवमेंट्स हो रहा था। लेकिन ये नील दर्पण का यही लॉजिक था क्योंकि लोग नील दर्पण को हमेशा पढ़ते हैं इंडिगो रिवोल्ट के साथ, और इंडिगो रिवोल्ट जो था वो लेटर ऑन हुआ था और नील दर्पण जो है वो पहले हुआ था। ठीक है, तो इस तरह का क्वेश्चन लेने का यही मतलब था कि आप भी जो है, आपको भी हो सकता है आपके दिमाग से ऐसा खेला जाए, तो आप जो है थोड़ा सा अगर डिटेल में पढ़ेंगे तो आपके लिए मॉडर्न हिस्ट्री में एटलीस्ट अच्छा होगा। हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, ये देखिए ये भी बहुत फेवरेट क्वेश्चंस है, इस तरह का क्वेश्चंस आता है पेपर जर्नल बेस्ड। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं which of the following is correctly matched. देखिए फर्स्ट है कॉमनवेल्थ, ये है एनी बेसेंट, दूसरा है तहजीब उल अखलाक, ये है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, थर्ड है इंडियन सोशलिस्ट श्यामजी कृष्ण वर्मा। ठीक है, तो आपका सही ऑप्शन क्या है बताइए? सही ऑप्शन है आपका वन एंड थ्री, मीन्स तहजीबुल इखलाक जो है वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने नहीं लिखा था, या उन्होंने एडिट नहीं किया था इसको, या फाउंडर नहीं थे उसके। तो बताइए इसका सही, देखिए यहाँ पर कौन है हमारा जो तहजीबुल अखलाक, ये है सर सैयद अहमद खान, जो कि आप जानते हैं कि लेटर नाइनटीन सेंचुरी के जो एटीन नाइनटीन सेंचुरी के जो आ, मतलब मुस्लिम रिफॉर्मर्स में सबसे पायनियर थे, वही वही ने उन्हीं ने ये पेपर स्टार्ट किया था तहजीबुल अखलाक। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा दिया हुआ है इंपॉर्टेंट पेपर्स और उनके फाउंडर्स और एडिटर्स, तो इस तरह का अगर आप ये भी है और ये भी देख सकते हैं, ये भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये मोर देन एनफ है। अगर आप इसको देख लें, इतना ही को अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें तो आप अगर इसको बार बार रिवाइज़ करेंगे तो आपका जो है ऐसा क्वेश्चन सही हो जाएगा। जैसे देखिए और भी इंपॉर्टेंट कैसे कैसे है, जैसे संवाद कौमुदी भी बहुत अर्ली पेपर था जो राजा राम मोहन रॉय लाए थे। इंडियन मिरर देवेंद्र नाथ टैगोर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इंडियन सोशलिस्ट, इंडियन सोशलिस्ट जो है थोड़ा सा आपको याद होगा, इंडियन सोशलिस्ट जो है जो है इंडिया हाउस बना था, आपको इंडिया हाउस जो है फॉर्म हुआ था आपका आ, मतलब यूरोप में, यूरोप में मीन्स इंग्लैंड में बना था। वहाँ पे, वहाँ पर जो फॉरेन में जो इंडियन लोग पढ़ने जाते थे उनके लिए बना था। तो श्याम जी कृष्ण वर्मा भी वहीं पर बेस्ड थे, तो वहाँ पर से उन्होंने निकाला था इंडियन सोशलिस्ट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, जब आप पढ़िएगा उस समय गदर मूवमेंट या उस समय, तो उस समय ये सब पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं आगे। यहाँ पे है the animals present in famous Pashupati seal. Pashupati seal आपने पढ़ा होगा हड़प्पन सिविलाइजेशन के समय जो हम लोग का निकला था पशुपति सील। ठीक है, तो इसमें बताइए कौन कौन से एनिमल्स प्रेजेंट थे। आपका वन दिया हुआ है लायन, दूसरा है हॉर्स, तीसरा है बफेलो और फोर्थ है टाइगर। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं आपका क्या सही है बताइए, one and three, two and three, one and two and three and four. ठीक है, तो आपका सही ऑप्शन है थ्री एंड फोर, ठीक है, मीन्स बफेलो एंड टाइगर। अब हम लोग देखते हैं एक्सप्लेनेशन। देखिए फेमस पशुपति सील, ये सबको पता होगा जिन्होंने भी एंशिएंट पढ़ा है, ये हमारा पहला चैप्टर है, ये तो बिल्कुल ही पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए the seal shows a figure of yogi, पर उस समय एक गॉड है जो इनको प्रोबेबली शिवा पशुपति कहा गया है, और surrounded, surrounded by four animals, rhino, buffalo, elephant and tiger, ठीक है। और दो डियर भी हैं जो नीचे बैठे हुए हैं, तो और भी एनिमल्स हो सकते हैं इसमें, लेकिन प्राइमरी जो एनिमल है that is rhino, buffalo, elephant and tiger. अब देखिए इस क्वेश्चन को लेने का मतलब ये था, देखिए दो एनिमल्स का दो जगह जिक्र बहुत इंपॉर्टेंट हुआ है, एक तो पशुपति सील में और दूसरा अशोकन पिलर में, ठीक है। तो इसीलिए इसको कंट्रास्ट में अगर आप पढ़िएगा तो कभी नहीं भूलिएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका राइनो है, बफेलो है, एलिफेंट है और टाइगर है, ठीक है। तो आप इसको याद रखिए ऐसे टर्ब, ठीक है, टी से टाइगर, ई से एलिफेंट, आर से राइनो, बी से बफेलो, ठीक है, टर्ब। अब हम लोग चलते हैं दूसरा वाला, देख लीजिए, ये देखिए अशोकन पिलर में भी हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि साथ में देखिएगा तो फिर आप कभी भूलिएगा नहीं, ठीक है। Ashokan pillar features, features four Asiatic lion, ये तो जानते हैं हमारा जो है। और नीचे में देखिए अबैकस में जो है इसके क्या क्या है, एलिफेंट है, गैलोपिंग हॉर्स है, बुल है और लायन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको याद रख सकते हैं हेल्ब से, एच ई एल बी, ये हो गया horse, elephant, lion and bull. और वहाँ पे क्या था, टर्ब, वहाँ था tiger, elephant, rhino and buffalo, ठीक है। पशुपति में बफेलो था, यहाँ बुल है। तो इस तरह से चीज़ अगर आप याद करिएगा ना तो आपको बिल्कुल याद रहेगा। तो ये क्वेश्चन लेने का ये मकसद था कि आप इस तरह का जो है मतलब, अ, अ, अगर मिनिमोनिक्स याद कर सकते हैं या बना सकते हैं खुद से तो आप जो है, या फिर इसी मिनिमोनिक्स को फॉलो कर सकते हैं आप, तो आपके लिए ईजी होगा और आपको, आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है ना। हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बताइए क्या है। With reference to Indian history, who among the following is a future Buddha yet to come to save the world? ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी आपका क्वेश्चन आ चुका है, ये भी क्वेश्चन आपका आ चुका है। तो बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा? इसका सही ऑप्शन होगा मैत्रेय बुद्धा, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। Maitreya is the future Buddha who coming, who coming was said to have been prophesied by the historical Buddha and who, who in years to come would purify the world with his teachings, ठीक है, ये उनके दिया हुआ है। अवलोकितेश्वरा जो है ये, ये भी एक तरह का आपका बोधिसत्व ही है, इनको ही पद्मपाणि भी बोलते हैं। और ये भी जो है ये, और लोकेश्वरा भी जो है वो अवलोकितेश्वरा का ही एक दूसरा नाम है, ठीक है। देखिए आप बोधिसत्वा के बारे में आप जो है गूगल कर सकते हैं, बोधिसत्वा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैत्रेय के बारे में भी आप गूगल करके पढ़ें, क्योंकि आप जानते हैं बुद्धिज़्म जो है, खास करके जैनिज़्म को भी अगर छोड़ दें, बुद्धिज़्म बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूपीएससी से रिलेटेड, ठीक है। हिस्ट्री का आप कह सकते हैं एंशिएंट का अगर आप बुद्धिज़्म भी सिर्फ पढ़ के चल जाएँ तो उसे दो तीन क्वेश्चन आ ही जाएगा, और बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन आता है बुद्धिज़्म से, ठीक है।
तो यहाँ पर थोड़ा सा बोधिसत्व का ये पढ़ लेते हैं कि अर्ली बुद्धिज्म में the term Bodhisattva is use as a early text to refer Gautam Buddha in his previous life. देखिए देखिए बोधिसत्व का भी ना दो तीन मतलब है। एक तो वैसा मतलब Bodhisattva is a person who seek knowledge, ठीक है, और जो बुद्धा बनना चाहते हैं फाइनली, ठीक है, उनको भी बोधिसत्व बोलते हैं। और भी बोधिसत्व का क्या मतलब एक दो और भी मतलब वर्णन है जगह, तो आप जितना भी पॉसिबल उनका डेफिनेशंस है उसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। बोधिसत्व क्या आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जातका टेल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब बुद्धिज़्म से रिलेटेड आपका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद आपका महाजनपद है, और उसके बाद आपका जितना बुक्स है, विनय पिता का, सूत पिता का, इस तरह का चीज़ जो है आपको बुद्धिज़्म में पता होना चाहिए, क्योंकि ये सब प्राइमरी क्वेश्चन हैं एंशिएंट के, ठीक है। तो हमारा जो है यहाँ पर क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, और अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट डेली डोज में, ठीक है। Thank you.